राजस्थान में चुनाव प्रचार का शोर थम चुका है, लेकिन शोर थमने के साथ ही एक बड़ी अपडेट सामने आई है। वो अपडेट ये है कि चुनाव आयोग ने rahul gandhi और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को नोटिस थमाया है। ये नोटिस इसलिए था क्योंकि rahul gandhi ने राजस्थान की एक सभा में तंज कसा था। वो सीधा तंज प्रधानमंत्री narendra modi को लेकर था, जिसमें उन्होंने जो फाइनल मैच हुआ था वर्ल्ड कप का ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच, उसका जिक्र करते हुए कहा कि उस मैच में यदि पनौती नहीं जाता तो शायद भारत मैच जीत जाता। यही नहीं, एक सभा में उन्होंने इसके अलावा प्रधानमंत्री को लेकर एक, एक और टिप्पणी की थी, जिसमें उन्होंने जेब कतरे का जिक्र किया, जिसके बाद भागे भागे भाजपा के जो एक प्रतिनिधिमंडल था वो चुनाव आयोग पहुंचता है और शिकायत देता है, जिसमें वो कहता है कि प्रधानमंत्री की एक गरिमा होती है और उस गरिमा के तहत इस तरह से ओछे शब्द, अपमानजनक शब्द वो बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। और आने वाले चुनाव में जब राजस्थान में 25 तारीख को वोटिंग है, ऐसे में इस तरह के शब्द जनता के बीच जाते हैं तो कहीं ना कहीं अपमान एक पद का होता है। जिसके बाद चुनाव आयोग ने इस मामले में संज्ञान लिया और rahul gandhi और खड़गे को नोटिस दिया है। उस नोटिस में 25 तारीख का वक्त दिया गया है, 25 नवंबर जिस दिन मतदान है और उसी दिन rahul gandhi और खड़गे को उस नोटिस का जवाब देना है। दरअसल प्रधानमंत्री narendra modi ने राजस्थान में करीब 15 के करीब महारैलियां की थी और उसके अलावा जब rahul gandhi की बारी आई तो उन्होंने 5 के करीब रैलियां राजस्थान में सभाएं की थी। ठीक यही हाल उनकी बहन प्रियंका गांधी के हैं, उन्होंने बहुत कम रैलियां की थी। हालांकि कांग्रेस यहां पर रिपीट करने का दावा कर रही है अपनी गारंटियों के साथ, लेकिन भाजपा भी अपने संकल्प के साथ दावा कर रही है कि वो जो रिवाज बन रहा है लगातार 5 साल बीजेपी 5 साल कांग्रेस का, वो कायम रहेगा। लेकिन देखना यह होगा कि इस नोटिस का जवाब rahul gandhi किस तरह से फ्रंट फुट पर आकर देखते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि मैं किसी पद का अपमान नहीं कर रहा। हालांकि जब उन्होंने अब बयान दिया था पनौती वाला, उसमें उन्होंने प्रधानमंत्री narendra modi का नाम नहीं लिया, लेकिन ये बात कही थी कि वो जी उस वर्ल्ड कप के फाइनल में वो इंसान, वो आदमी, वो शख्स नहीं जाते, प्रधानमंत्री नहीं जाते तो शायद वर्ल्ड कप जीत जाता। ऐसे में इस तरह की बयानबाजी पर आप क्या सोचते हैं, अपनी राय दीजिए। कैमरा सहयोगी मनोज के साथ विशाल शर्मा, जयपुर, Rajasthan Tak.